Welcome to moviesisland. Movie के स्टार्टिंग में हमें एक छोटे बच्चे को दिखाया जाता है जिसका नाम Jack है। Jack को एक कहानी बहुत अच्छी लगती है और वो उस कहानी को अक्सर सुना करता है। उस कहानी में दरअसल कुछ फादरी परमेश्वर से मिलने की सोच से एक जादुई बीज को बोते हैं। उससे एक बहुत बड़ा पेड़ उगाता है जिससे वो फादरी ऊपर चढ़ने लगते हैं। उन्हें लग रहा था कि ये रास्ता सीधा हेवन यानी परमेश्वर तक जाता है, पर ऊपर चढ़ते ही उन्हें पता चलता है कि हेवन और धरती के बीच एक और दुनिया है जो कि जाइंट्स की दुनिया है, जो बहुत ज़्यादा खतरनाक है। अब वो भी बड़े तेज थे। इंसानों को ऊपर आता देख वो समझ जाते हैं कि नीचे धरती है और वो उसी रास्ते से नीचे आ जाते हैं। नीचे आते ही ये जाइंट्स इंसानों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं। उनका घर बार सारा कारोबार खराब करते ही जाते हैं और इससे ऊपर अब इंसानों का शिकार करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उन्हें इंसानों का खून और मीट पसंद आने लगा था। अब उस समय वहाँ के राजा एरिक थे। अब इतनी तबाही को रोकने के लिए फादरी ने एक जाइंट को मार डाला, फिर उसके शरीर में से उसका दिल निकाल लिया और फिर पाठ पूजा से दिल को एक क्राउन में बदल दिया। अब किंग उस क्राउन को पहनकर उन जाइंट्स को काबू कर लेता है, क्योंकि उस क्राउन की वजह से सारे जाइंट्स अब एरिक को अपना राजा मानने लगे थे। फिर एरिक उन्हें धरती और स्वर्ग के बीच जाने का आदेश देता है, जिससे ये होता है कि सारे जाइंट वापस चले जाते हैं। जिसके बाद राजा सबसे पहले उस पेड़ को कटवाता है और फिर वो बीज और ताज को हमेशा के लिए अपने पास संभाल कर रख लेता है। और जब उनकी मौत हुई तब भी उस ताज और उन बीजों को उनके साथ ही दफन कर दिया गया। अब ये कहानी Jack के साथ साथ दूसरी तरफ राजकुमारी भी सुन रही होती है। उसे ये कहानी बहुत पसंद है। अब ये राजकुमारी राजा एरिक के वंश की ही है। अब कहानी को दस साल बाद से दिखाया जाता है, जहां Jack अब बड़ा हो चुका है और वो अब अपने अंकल के साथ रहता है। और ऐसे ही एक दिन उसके अंकल ने उसे घोड़ा बेचने भेज दिया। वो घोड़ा लेकर मार्केट में पहुंचता है तो वहाँ एक जगह उस स्टोरी पर नाटक दिखाया जा रहा था जो उसे बहुत पसंद थी, इसीलिए वो उसे देखने वहाँ रुक जाता है। तभी उसे वहाँ सबसे अलग एक लड़की दिखाई देती है जिसने अपना मुंह ढक रखा होता है, जैसे कि वो लोगों को अपनी पहचान ना बताना चाहती हो। अब इतनी ही देर में वहाँ कुछ आवारा लड़के उस लड़की को छेड़ने लगते हैं, इसीलिए वो लड़की वहाँ से जाने की कोशिश करती है, पर वो लड़के उसका रास्ता रोक लेते हैं। अब Jack यहाँ हीरो बनने की कोशिश करता है और उन लड़कों को ऐसा करने से मना करता है, पर वो लड़के उसे ही मुक्का मार देते हैं। पर वो फिर से खड़ा होता है और उन सबको रोकने की कोशिश करता है, पर इस बार वो सब उसके सामने झुक जाते हैं। पहले तो उसे खुशी होती है कि इन सब ने उसकी बात मान ली है, पर ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वहाँ राज दरबार के कुछ लोग आए थे, वो भी उस लड़की को लेने, मतलब वो लड़की राजकुमारी है। अब जैसे ही उसे रियलाइज होता है कि उसे झुकना चाहिए, वो झुक जाता है। अब अगले सीन में हमें रेडरिक को दिखाया जाता है। वो प्रिंसेस का मंगेतर है। वो प्रिंसेस से शादी करना चाहता है, पर प्रिंसेस ऐसा बिल्कुल नहीं चाहती। वो रेडरिक को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। अब रेडरिक अपने कमरे में जाता है, जहां वो देखता है कि कमरे का सारा सामान बिखरा हुआ है, जिसे देखकर वो चौंक जाता है और जल्दी से कुछ ढूंढने लगता है, जहां उसके पास वही क्राउन है जिसे एक जाइंट के दिल से बनाया गया था।
अब वो एक और चीज़ ढूंढने लगता है, पर वो चीज़ गायब थी। अब वो अपने साथी को महल के सारे गेट को बंद करने का आदेश देता है और पास्टर को ढूंढने का आदेश भी देता है, क्योंकि वो पास्टर उन्हें रास्ते में मिला था। अब Jack जब घोड़ा बेच रहा था तब वो पास्टर उस घोड़े खरीदने की बात करता है, पर Jack कहता है कि घोड़े के बदले मुझे अच्छी रकम चाहिए जो कि पास्टर के पास नहीं होती। अब ये सुनकर पास्टर उसे कुछ बीज देता है। Jack को ये अजीब लगता है, पर पास्टर कहता है कि इन्हें जाकर मेरे सीनियर प्रीस्ट को दे देना और वो तुम्हें पैसे दे देगा। पर Jack कहता है कि इन बीज के बदले कौन पैसे देता है, जिस पर वो पास्टर कहता है कि ये बीज कोई आम बीज नहीं है, बल्कि ये एक जादुई बीज है। इनमें ऐसी ताकत है जो पूरी दुनिया को बदल सकती है। और वो पास्टर Jack को एक ज़रूरी बात याद रखने को कहता है। वो कहता है कि हमेशा इन्हें पानी से दूर रखना। इतना कहते ही वो पास्टर वहाँ से घोड़ा लेकर चले जाता है। अब कुछ दूर जाते ही वो पास्टर पकड़ा जाता है। अब Jack ये सब अपने अंकल को बताता है तो उसके अंकल उस पर गुस्सा होने लगते हैं कि तुम इन बीजों के बदले घोड़ा कैसे बेच सकते हो, और गुस्से में वो सारे बीजों को नीचे फेंक देते हैं। Jack उन बीजों को उठाने लगता है, पर उनमें से एक बीज फ्लोर के नीचे गिर जाता है। अब रात को वहाँ बारिश होने लगी थी और प्रिंसेस Jack के घर से गुजर रही होती है, पर तभी वहाँ बारिश तेज हो जाती है, इसीलिए प्रिंसेस अनजाने में ही Jack के घर बारिश से बचने चली जाती है। Jack उसे पहले ही नज़र में पहचान जाता है कि वो प्रिंसेस है। अब वो दोनों आपस में इधर-उधर की बातें कर रहे होते हैं और हम देखते हैं कि बारिश का पानी जो कि छत से टपक रहा है अब फ्लोर के नीचे भी पहुंचने लगा है। पर उस पास्टर ने तो इन बीजों को पानी से दूर रखने को कहा था। अब जैसे ही पानी उन बीजों को छूता है, उनमें से एक बहुत ही बड़ा पेड़ ऊपर की ओर उगने लगता है। अब क्योंकि पेड़ घर के नीचे से उगने लगा था, इसीलिए वो घर को भी ऊपर ले जाने लगता है। प्रिंसेस और Jack दोनों ही अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं और Jack उसे घर से निकल भी जाता है, पर प्रिंसेस वहाँ ही फंस जाती है और उस घर के साथ बहुत ऊपर तक चली जाती है। अब सुबह होते ही वहाँ राजा अपने लोगों के साथ पहुँच जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि एक बहुत बड़ा पेड़ जिसकी ऊंचाई नापी नहीं जा सकती, जो कि उन लोक कथाओं की तरह उगाया है, जिसका दूसरा सिरा नीचे से नहीं दिख सकता। अब वो Jack को पकड़ लेते हैं और उसे प्रिंसेस के बारे में पूछने लगते हैं और इस पेड़ के बारे में भी कि ये सब कैसे हुआ। तो Jack उन्हें पास्टर से लेकर इस पेड़ के उगने तक की सारी बात बताता है, जिसके बाद राजा कहता है कि हमें ऊपर जाकर प्रिंसेस को लेकर आना होगा। अब रेडरिक ये सुनते ही कहता है कि मैं भी अपने मंगेतर को बचाने ऊपर जाऊंगा, जिसके बाद Jack एक शाही सोल्जर और कुछ सिपाही उसके साथ ऊपर चढ़ने लगते हैं। अब रेडरिक यहाँ किसी को बचाने नहीं आया था, बल्कि उसकी नीयत तो कुछ और ही थी।
इसीलिए वो चढ़ते वक्त ही दो सोल्जर्स को नीचे गिरा देता है ताकि उसका मकसद पूरा होने में कोई परेशानी ना हो। अब वो सारे ऐसे ही एक दूसरी दुनिया में पहुंच जाते हैं जो कि जन्नत और धरती के बीच में है और जहां इंसानों को खाने वाले खूंखार जाइंट्स रहते हैं। अब रेडरिक यहाँ Jack को कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे पास वो जादुई बीज हैं और अच्छा होगा कि अगर तुम मुझे वो बीज दे दो। Jack के पास कोई और चारा नहीं होता क्योंकि रेडरिक उसे चाकू की आड़ पर उसे वो बीज ले लेता है। पर Jack भी बहुत चालाक है, वो एक बीज अपने पास संभाल कर रख लेता है, जिसके बाद वो तीनों लोग अलग-अलग ग्रुप में अलग-अलग दिशाओं में princess को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। उन सभी के आसपास खतरा मंडरा रहा था। अब इतने में ही एक जाइंट Jack के बाकी दो साथियों को उठा लेता है और दोनों को अपने साथ कहीं ले जाने लगता है। अब Jack भी उसका पीछा शुरू कर देता है क्योंकि उसे पता था कि जहां ये इन दोनों को लेकर जा रहा है वहीं पे princess मिल सकती है। अगले सीन में हमें रेडरिक को दिखाया जाता है जो पहाड़ी के नीचे धरती को देखने की कोशिश कर रहे हैं, पर रेडरिक उनमें से एक को नीचे धक्का मार देता है क्योंकि वो उनका साथी नहीं था, वो एक राजा का सोल्जर था। और अब एकदम से इनके सामने भी एक जाइंट आ जाता है और रेडरिक के साथी को उठा लेता है और सीधा अपने मुंह में डालकर उसे चबा जाता है। अब वहां पर एक और जाइंट आ जाता है और लगभग वो दोनों मिलकर रेडरिक के साथ कुछ बुरा करने ही वाले होते हैं कि तभी रेडरिक अपने झोले में से वही ताज निकाल लेता है और इस ताज को देखते ही वो दोनों शांत हो जाते हैं क्योंकि ये वही जादुई ताज है जिसे एक जाइंट के दिल से बनवाया गया था। अब जाहिर है इस ताज को पहनने वाले की सारी बात मानेंगे, इसीलिए रेडरिक अब सीधा जाइंट की सभा में जाता है जहां सारे उसे देखकर सर झुका लेते हैं और यहीं पर princess और राजा का खास आदमी को बंदी बनाकर रखा हुआ था। रेडरिक के सामने दो सर वाला सरदार होता है। रेडरिक उसे भी झुकने को कहता है। अब जैसे ही वो जाइंट झुकता है, रेडरिक उसके सर से होता हुआ तख्त पर आ जाता है और बोलने लगता है कि आज के बाद मैं तुम्हारा राजा हूँ और अब हम सब मिलकर धरती पर जाएंगे और सबको अपना गुलाम बना लेंगे। अब अगले सीन में दिखाया जाता है कि एक जाइंट princess और उस सोल्जर को लेकर किचन में आ जाता है और सोल्जर को खाने की तैयारी कर रहा होता है कि तभी यहाँ पर Jack आ जाता है और Jack अपना दिमाग चलाता है और ऊपर से एक चाकू लेकर उस पर कूद जाता है जिससे उसकी मौत मौके पर ही हो जाती है। और इसी तरह वो तीनों किसी तरह वहां से बचकर निकल जाते हैं और दोबारा उसी जगह आ जाते हैं जहां से वो ऊपर आए थे। अब उनकी दिक्कत यहाँ ये थी कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा जाइंट सोया हुआ था, उसके यहाँ होते हुए ये तीनों नीचे नहीं जा सकते थे, इसीलिए Jack और वो सोल्जर एक मधुमक्खी का छत्ता लेकर आते हैं और उसे उस जाइंट के मुंह में डाल देते हैं। अब वो जाइंट दर्द के मारे जल्दी से उठ जाता है और तड़पने लगता है और गलती से नीचे गिर जाता है।
और अब उस जाइंट को नीचे सारे देख लेते हैं और अब राजा समझ जाता है कि जाइंट नीचे आना चाहते हैं, इसीलिए वो अपने लोगों को हुक्म देता है कि वो इस पेड़ को काट दे, क्योंकि उसे पता था कि अगर एक बार ये जाइंट नीचे आ गए तो उनके पूरे शहर का क्या होगा। और इधर दूसरी तरफ वो सोल्जर Jack और प्रिंसेस को नीचे जाने को कहता है और कहता है कि मैं रेडरिक के शैतानी इरादों को जानता हूँ, इसीलिए मैं यहीं रुककर उसे रोकने की कोशिश करूंगा। इसीलिए Jack और प्रिंसेस अब पेड़ के जरिए नीचे आने लगते हैं। अब नीचे राजा और बाकी सारे सोल्जर्स उस पेड़ को काटना शुरू कर चुके थे और उधर दूसरी तरफ रेडरिक भी अपनी पूरी सेना के साथ नीचे आने के लिए तैयार हो चुका था। अब इससे पहले कि वो सब नीचे आते, वो सोल्जर रेडरिक पर अटैक कर देता है और वो रेडरिक को मार भी देता है, जिससे उसका ताज भी निकल जाता है। अब नीचे सब पेड़ काट चुके थे, जिससे ये पेड़ धीरे-धीरे नीचे गिरने लगता है और एक तरफ से वो सोल्जर और दूसरी तरफ Jack और प्रिंसेस पेड़ के साथ नीचे गिरने लगते हैं, पर किसी तरह वो तीनों बच जाते हैं। अब उधर ऊपर दो मुंह वाले जाइंट को वो ताज मिल जाता है और वो उसे अपनी उंगली में पहन लेता है, जिससे अब वो सारे जाइंट का राजा बन चुका है। अब सब जाइंट उसकी बात मानने लगते हैं। अब इतने में उन्हें वहाँ एक पोटली मिलती है जिसमें उस पेड़ के बीज थे। अब वो किंग जाइंट पानी में उन बीजों को डाल देता है, जिससे वहाँ एक बहुत बड़ा पेड़ उगने लगता है, जिससे वो सारे जाइंट उसे धरती की ओर करके उसे नीचे आने लगते हैं। नीचे धरती पर किंग को उनकी बेटी मिल जाती है, जिससे खुश होकर वो Jack का शुक्रिया करते हैं। वो प्रिंसेस को पसंद करता है, पर फिर भी उसे अलविदा कहकर वो वहाँ से चला जाता है। पर Jack जब अपने घर पहुँचने ही वाला होता है तब वो ऊपर देखता है कि वही पेड़ ज़मीन की तरफ फिर से आ रहे हैं, इसलिए वो फिर से राजा को इसके बारे में बताने के लिए अपने घोड़े से उनकी तरफ जाता है। इतनी देर में वो सब जाइंट धरती पर पहुंच चुके होते हैं। अब इसका पता लगते ही वो सब पैलेस की तरफ बढ़ने लगते हैं, क्योंकि वही एक ऐसी जगह है जहां जाइंट से बचा जा सकता है, क्योंकि वो जाइंट इनको तो बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले थे, क्योंकि ये राजा एरिक के वंशज हैं जिसने जाइंट्स को कंट्रोल किया था। अब वो सब लोग पैलेस में पहुंच जाते हैं और जल्दी से मेन गेट को बंद करने लगते हैं, पर Jack पीछे ही रह जाता है। अब वो जाइंट्स पैलेस के बहुत करीब पहुंचने वाले थे, इसीलिए वो शाही सोल्जर गेट को बंद करने का ऑर्डर देता है। पर गेट बंद होने के आखिरी वक्त पर Jack गेट के अंदर पहुंच जाता है, पर वो किंग जाइंट गेट को पकड़ लेता है, जिसे देखकर सारे सिपाही उस पर तीरों से हमला शुरू कर देते हैं, जिससे वो जाइंट सरदार पानी में नीचे गिर जाता है और वो पानी से ऊपर नहीं आ सकता क्योंकि वहां पर आग लगी हुई, इसलिए वो पानी में ही से ही कोई दूसरा रास्ता ढूंढने लगता है। अब यहाँ उस गेट को जाइंट रस्सियों की मदद से अपनी ओर खींच रहे होते हैं और उधर दूसरी तरफ किंग के सोल्जर अपनी तरफ। अब वो जाइंट चीजों को उठा उठा कर पैलेस की दीवारों को तोड़ना शुरू कर देते हैं, जिसे देखकर किंग समझ जाता है कि थोड़ी ही देर में ये जाइंट्स अंदर आ जाएंगे। इसीलिए किंग प्रिंसेस और Jack को एक खुफिया कमरे में जाने को कहता है, जहां उन्हें खुफिया रास्ता मिलेगा।
और वहाँ तुम्हें एक टॉर्च भी मिलेगा, उसे तुम जला देना ताकि सबको संकेत मिल सके कि हम खतरे में हैं। जिसके बाद Jack और प्रिंसेस वहाँ के लिए निकल जाते हैं और जैसे ही वो उस टॉर्च को लेने के लिए उसकी तरफ बढ़ते हैं, वहाँ वही जाइंट सरदार ज़मीन के नीचे से ऊपर आने लगता है। जिसके बाद वो इन दोनों को पकड़ लेता है और बस Jack को खाने ही वाला होता है कि Jack अपने पास रखा हुआ वो आखिरी बीज उसके मुंह में फेंक देता है। जिसके बाद वो जाइंट तड़पने लगता है और उसके में से एक बहुत बड़ा पेड़ उगने लगता है, इसीलिए वो Jack और प्रिंसेस को नीचे फेंक देता है। अब पेड़ उगने की वजह से उसकी बॉडी अलग-अलग होने लगी थी और उसके हाथ जिसमें वो ताज था वो Jack के पास आके गिरता है। और उधर दूसरी तरफ सारे जाइंट अब पैलेस में घुस चुके थे और बस सेना की तरफ बढ़ ही रहे थे कि वो एकदम से झुक जाते हैं, जिससे वो सब सोच में पड़ जाते हैं कि ये क्या हुआ। जिसके बाद वो देखते हैं कि पीछे Jack वो क्राउन लिए खड़ा है। जिसके बाद Jack उसे अपने सर पर पहन लेता है। जिसके बाद वो भी एरिक की तरह सभी जाइंट्स को वापस अपनी दुनिया में जाने का ऑर्डर देता है। जिसके बाद प्रिंसेस और Jack की शादी करवा दी जाती है। अब कुछ साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहां Jack अपने बच्चियों को कहानियां सुना रहा था और इसके साथ ही ये movie खत्म हो जाती है। अगर आपने हमारी पिछली वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को देखने के लिए स्क्रीन पर दिए गए वीडियो को क्लिक कर उन वीडियो को भी इंजॉय करें।